हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे साइंस के टॉप 35 MCQs जो आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे, तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का फ्री पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप 4apki Success ज्वाइन कर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, हरे फलों को पकाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस है, तो वह गैस है एथिलीन। देखिए एथिलीन जो है वृक्षों में गैसीय अवस्था में पाया जाता है और यह फलों को प्राकृतिक रूप से पकाने वाला गैस है, जबकि कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर टू है, फाइलेरिया रोग किसके कारण होता है? तो फाइलेरिया रोग जो है कृमि यानी वॉर्म के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पुरानी और नष्ट प्राय लाल रक्त कणिकाएं यानी आरबीसी कहाँ नष्ट हो जाती हैं? तो पुरानी और नष्ट प्राय आरबीसी जो है ये प्लीहा या तिल्ली में नष्ट हो जाती हैं। प्लीहा या तिल्ली को स्प्लीन कहते हैं और यहीं पे जो है पुरानी और नष्ट प्राय लाल रक्त कणिकाएं नष्ट हो जाती हैं, इसलिए प्लीहा या तिल्ली को आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है। तो आप इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर है, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी? तो लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज आर्किमिडीज ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा यथा कैंसर जैसे रोगों में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। देखिए देखिए कोबाल्ट 60 जो है, आ, कोबाल्ट 60 आ, एक ऐसा रेडियो आइसोटोप है जिसका उपयोग ब्लड कैंसर जैसे रोगों को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। कोबाल्ट 60 में, आ, कोबाल्ट 60 कौन सा विकिरण उत्सर्जित करता है? तो यह गामा किरणें उत्सर्जित करता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पेट की अम्लीयता को दूर करने में प्रयोग किया जाने वाला क्षारक है, तो वह क्षारक है magnesium hydroxide. Magnesium hydroxide, magnesium hydroxide को मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं। इसका प्रयोग पेट की अम्लीयता को दूर करने में किया जाता है। आ, इसका सूत्र क्या है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का? तो इसका सूत्र है M G, M G O H two, ठीक है, M G O H two. तो ये है इसका सूत्र, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र है M G O H two. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवन, चौक का रासायनिक नाम क्या है? तो चौक का रासायनिक नाम है आप कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। चौक का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट, इसका रासायनिक नाम है चौक का, और इसका रासायनिक सूत्र है C A C O three, C A C O three. Question number eight है, विटामिन ए का उत्कृष्ट स्रोत क्या है?
तो देखिए विटामिन ए का उत्कृष्ट स्रोत है गाजर, ठीक है। विटामिन ए की कमी से कौन सा बीमारी हो जाता है? तो वह हो जाता है रतौंधी, ठीक है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी हो जाता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। क्वेश्चन नंबर नाइन है, चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी। तो चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा जो है गतिज एवं स्थितिज दोनों होगी। क्वेश्चन नंबर टेन है, फोटॉन किसकी मूलभूत यूनिट या मात्रा है? तो देखिए फोटॉन जो है प्रकाश की प्रकाश की यूनिट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है? तो आवर्धक लेंस वास्तव में उत्तल लेंस होता है। आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है? उत्तल लेंस होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं क्योंकि क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीजन है, एंटीजन क्या है? तो एंटीजन जो है आप, आप ये एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक की कार्य करता है, ठीक है। एंटीजन क्या है? एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक का कार्य करता है। अगला प्रश्न है, न्यूटन के गति का कौन सा नियम जड़त्व की व्याख्या करता है? जड़त्व की व्याख्या कौन सा नियम करता है? तो वह करता है प्रथम नियम, ठीक है। न्यूटन के गति का प्रथम नियम जो है जड़त्व की व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, आयोडीन युक्त नमक की मानव शरीर में क्या भूमिका है? देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, आयोडीन युक्त नमक जो है थायराइड ग्रंथि के कार्य को नियमित करता है। हमारे शरीर में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो वह हो जाता है घेंघा रोग, ठीक है। आयोडीन की कमी से हमारे शरीर में घेंघा रोग हो जाता है। इस रोग में थायराइड ग्रंथि के आकार में बहुत वृद्धि हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीत का मुख्य कार्य क्या है? देखिए पीत कहाँ से स्रावित होता है? पीत जो है यकृत से स्रावित होता है, लीवर से, और यहां से स्रावित होने के बाद जमा रहता है पित्ताशय में, गॉल ब्लैडर में। पीत का मुख्य कार्य क्या है? तो इसका मुख्य कार्य है पाचन तथा पाचन तथा शोषण हेतु वसा का इमल्सन करना इसका मुख्य कार्य है, ठीक है। साथ ही इसका कार्य भोजन को क्षारीय बनाना है ताकि अग्नाशयी रस क्रिया कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरों में लगे पंखे बल्ब आदि लगे होते हैं। तो घरों में लगे बल्ब पंखे आदि जो हैं ये समानांतर क्रम में लगे होते हैं, जबकि फ्यूज तार जो होता है वो हमेशा श्रेणी क्रम में लगा होता है, श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है फ्यूज तार। क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्न में से किस गैस का उपयोग बैक्टीरिया को मारने में किया जाता है? आंसर है क्लोरीन। क्लोरीन गैस का उपयोग जो है बैक्टीरिया को मारने में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? तो किसी वस्तु का ताप उसके अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का सूचक है, ठीक है। किसी वस्तु का ताप उसके अणुओं के औसत का गतिज ऊर्जा का सूचक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, वृद्धावस्था में त्वचा में झुर्रियां पड़ जाती हैं, इसका कारण है, तो इसका कारण है उपचर्मीय स्तर में लचीलापन कम होने के कारण जो है वृद्धावस्था में त्वचा में झुर्रियां पड़ जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी कोशिका होती है। तो मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी कोशिका होती है वह होती है तंत्रिका कोशिका, ठीक है। मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, विद्युत परिपथ में फ्यूज को विद्युत परिपथ में फ्यूज को जो है गर्म तार में लगाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, फिलोसफी जूलॉजिक के लेखक कौन है? तो देखिए पुस्तक है फिलोसफी जूलॉजिक, इसके लेखक हैं लेमार्क, ठीक है। फिलोसफी जूलॉजिक पुस्तक को किसने लिखा है? लेमार्क ने लिखा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भाप अंगार गैस किसका मिश्रण है? तो भाप अंगार गैस जो है यह कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिकों में मिलता है? आंसर है कार्बन। कार्बन सभी कार्बनिक यौगिकों में मिलता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, स्फटिक यानी क्वार्ट्ज निम्नलिखित में से किसका क्रिस्टलीय रूप है? तो स्फटिक जो है ये सिलिका का क्रिस्टलीय रूप है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, नाभिकीय रिएक्टरों में ग्रेफाइट का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो देखिए नाभिकीय नाभिकीय रिएक्टरों में ग्रेफाइट का प्रयोग विमंदक के रूप में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, किस ताप पर एंजाइम अधिक सक्रिय होते हैं? तो एंजाइम सबसे अधिक सक्रिय होते हैं 40 डिग्री सेल्सियस पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, शरीर के लिए एंजाइम बहुत आवश्यक है क्योंकि आ, क्योंकि एंजाइम जो है जीव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक यानी कैटालिस्ट हैं, ठीक है, इसलिए शरीर के लिए एंजाइम बहुत आवश्यक हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, कृष्ण छिद्र यानी ब्लैक होल सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? तो देखिए ब्लैक होल सिद्धांत को एस चंद्रशेखर ने प्रतिपादित किया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, साइक्लोट्रॉन एक ऐसी युक्ति है जो आ, तो देखिए साइक्लोट्रॉन साइक्लोट्रॉन जो है साइक्लोट्रॉन एक ऐसी युक्ति है जो आवेशित कणों को ऊर्जा प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं सौर सेल होते हैं, ठीक है, प्रकाश वोल्टीय सेल सौर सेल होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, सुपर कंडक्टर ऐसे पदार्थ हैं जो आ, जो आ, विद्युत करंट को जो विद्युत करंट के प्रवाह को न्यून, न्यूनतम रोधिका देते हैं, ठीक है। सुपर कंडक्टर ऐसे पदार्थ हैं जो विद्युत करंट के प्रवाह को न्यूनतम रोधिका देते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, एक्स किरणों की वेधन क्षमता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है?
तो देखिए एक्स किरणों एक्स किरणों की वेधन क्षमता जो है कैथोड और कैथोड और एनोड के बीच विभवांतर बढ़ाकर बढ़ाई जा सकती है। एक्स किरणों की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज एक्स किरणों की खोज रोएंटजन ने की थी, रोएंटजन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, मानव के लाल रुधिर कणों यानी आरबीसीज का जीवन काल कितने दिनों का होता है? तो देखिए आरबीसीज यानी रेड ब्लड सेल्स का जीवन काल जो है लगभग 120 दिनों का होता है, ठीक है, लगभग 120 दिनों का। तो फ्रेंड्स ये थे साइंस के टॉप 35 MCQs। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कथकली किस राज्य की नृत्य शैली है? तो इसका राइट आंसर है केरल, ठीक है। लगभग हमारे सभी स्टूडेंट्स ने इसका सही जवाब दिया है, केरल। अब आज का प्रश्न है आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए आज का प्रश्न है, वर्षा का बूंद का आकार गोलाकार किस कारण होता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक तथा Share जरूर कर दीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks For Watching.